माल लेते हैं कि आप डेली 50 रुपधी सबजी के उपर खर्च करते हो हो सकता है कमजादा करते हो less हो indaharand बारां के लिए 35 रुपधी सब्सक्राइब करते हो तो मैं आपको सबजी पर 500 रुपे महिने का डिसकाउंट दूँगा तो आपको यह offer बिलकुल अच्छा लगेगा और आप अपने friend circle में जो भी आपके साथ दोस्त होंगे उनको जरूर बोलेंगे कि भई आप भी इसी सबजी वाले से सबजी खरीदना और उनको बताएंगे भी नहीं कि यह policy है खर बताएं नहीं बताएं वो कोई issue नहीं है लेकिन आप 5 लोगों को उस सबजी वाले पर ला करके जोड़ देंगे उसके साथ में और उसकी sale बढ़ जाएगी लेकिन अब माल लीजे कि आप जब उसके पास अगले दिन सबजी लेने जाते हैं तो वो आपसे कहता है कि ठीक है भाई साब आमने 5 लोगों को जरूर जोड़ दिया लेकिन यह जो 500 रुपे की scheme है इसमें एक छोटा सा catch यह है कि मैं आपको डेली 1 रुपे का ही discount दूँगा यानि डेली आप 50 रुपे की सबजी खरीते हैं तो आपको 1 रुपे का discount भी लेगा लेकिन आप उसी से लगातार सबजी लेते रहते हैं 7-8 दिन तक 10 दिन तक लेकिन 2 अफते बाद वो अचानक बोलता है 15 दिन बाद कि सर आपका जो discount था वो expire हो चुका है यानि अब आप कोई भी per day का 1 रुपे का discount नहीं ले पाएंगे अब इसमें आपकी क्या गलती है आपने कुछ भी नहीं किया आपने उसको 5 बंदे दिये 500 रुपे का उसने discount दिया लेकिन उसकी hidden terms and conditions ऐती थी जिसकी वज़े से आपको per day कर discount मिला और 500 के जगे सिर्फ 15 दिन का ही discount आप ले पाई क्योंकि 15 दिन बाद आपका जो discount था जो bonus थ करना लगातार बने रही है मेरना में विकास मीना आप देख रहे हैं 57 games तो guys सबसे पहले जानते हैं जुपी के फाइदों के बारे में तो देखें यहाँ पर जो फाइदे हैं जुपी के वो भी काफी सारे फाइदे हैं एक अच्छा बड़ा यह platform है gameplay के लिए आपको काफी ज्यादा अच्छी एक platform provide करते हैं काफी अच्छी services देते हैं सबसे पहला फाइदा आपको दे रहे हैं कि TDS cashback आपको यहां से मिल जाता है जैसा government ने एक नया rule लागू किया है पहले यह rule लिए था कि अगर आप 10,000 रुपे से जादा कोई amount जीतने हैं तो उस पर आपको TDS लगता था TDS काट करके वो जो भी game platform था वो TDS काट करके ही आपको पैसा देता था suppose अगर 30% TDS है तो आपको 10,000 में से 7,000 रुपे ही मिलते लेकिन अब government ने यह rule कर दिया है कि आप जितना भी amount जीतने हैं उस पर आपको TDS देना पड़ेगा net winning पर यहां पर आपके losses को गठा गेम काई सारे मिल जाते हैं और league जो इनोंने लागू करी है जुपी supreme league वो एक काफी unique game है यह game आपको और कहीं खिलने को नहीं मिलता है एक अच्छा fun game है easy to play game है बहुत ही quick game भी है पांच मिनट के अंदर आप game play कर लेते हैं और आप काई सारी entries 20 मिले सकते हैं तो आपको और अपने skills को improve करने का मौका मिल जाता है तो दूसरा फायदा यह होगा है कि आपको number of games और variety of games काफी जदा मिल जाती है तीसरा यहाँ पर फायदा यह है कि इनका जो chat support है जो इनकी email है वो भी इनकी customer service भी decent है टिकेट आप जो यहाँ से raise कर सकते हैं वो process भी इनका decent है बहुत ज transparency के साथ काफी सारी चीज़ें आपको इन्होंने app में provide कर रखी है इसके बाद एक फायदा यह भी है कि यह application जो है बहुत जादा hang नहीं करती है हाला कि इन्होंने लिख रखा है अपने app पर terms and conditions पर जाकर क्या पढ़ेंगे तो इन्होंने mention कर रखा है कि आपको high bandwidth का data आपके game है वह hang कर सकता है इसलिए जब भी आप game खेलें तो दूसरे mobile games दूसरे mobile apps की तरफ switch नहीं करें उसी app पर नहीं इसके अलावा इसमें problem आ जाती है guys कभी कभी मेरे साथ भी problem आ जाती है लेकिन वह 15-20 second का time रहता है जो हमें Ludo Supreme League खेलने में मिलता है उसी time के अंदर यह वापस return भी हो जाता है scheme जो screen है वो return हो जाती है यानि कि वहाँ पर कभी मैं आज तक मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ कि मैं gameplay के दौरान network के वज़े से gameplay से out हो गया हूँ जुपी पर ऐसा कभी मुझे face नहीं करना पड़ा अब हम बात करते हैं disadvantages की यानि कि cons क्या है क्या नुकसान है अलग अलग तरीके के amount यह बताते हैं एक बताते है deposit का एक बताते है winning का एक बताते है cashback का एक बताते है bonus का तो जब आप इसको refer करते हैं तो आपको bonus मिलता है और उस bonus के amount में 0.1% का amount ही 0.1% का amount ही आप महाँ पर gameplay में use कर सकते हैं यानि कि 10 रुपे का अगर गेम है तो आप आपके bonus में से सिर्फ 0.01 पैसा कटेगा 0.01 रुपी कटेगा यानि कि एक पैसा कटेगा आपके bonus में से और बागी का पैसा आपके deposit से कटता है और कुछ दिलनों बाद आपका जो bonus है वो expire भी हो जाता है यानि कि आपने तो बहुत सारे लोग जोड़ दी होंगी हो सकता है आ हमें अगर अच्छा फील होता है तो हम refer भी करते हैं लेकिन referrals को यहां से कोई benefit नहीं हो रहा है तो मेरी यहां पर request भी रही है अगर जुपी के team इस वीडियो को देख रही है तो please referrals के लिए भी आप कुछ यहां पर जरूर लेकर कर के आए कुछ scheme लेकर कर के आए direct withdrawal का अगर आप दे सकें bonus amount को अगर direct withdrawal करने की permission दे सकें तो best होगा या आप पूरे उस amount से पूरे amount से हमें gameplay करने की भी पगर permission देते हैं तो मेरे जैसे दूसरी users के लिए बहुत ज़्यादा beneficial यह चीज़ होगी इसके पास दूसरी disadvantage है जुपी की वो यह है कि आप 60 रुपी का withdrawal limit मिलता है यहाँ कि minimum 60 रुपी जब आपके हो जाएंगे तब आप withdraw कर पाएंगे लेकिन कई सारे ऐसे players भी हैं जो student है जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है गरवालों से pocket money लेकर गेम किलते हैं वो एक रुपे पांच रुपे वाले गेम किलते हैं 60 रुपी एक्युमिलेट क यहाँ पर डाइस में क्या रोल होकर क्या आएगा वो आपके control में नहीं है इसलिए मैं कहता हूँ खेलो वहाँ skills है जहां हलाकि है skills है लुपे skills है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि skills नहीं है skills है यह जो chance based game है उनके बजाए तो बहुत अच्छा है जहां पर आपको को color prediction करना है या कोई number prediction करना है उनके बजा तो बहुत अच्छा game है बहुत ही better है लेकिन 100% skill based यह भी नहीं है तो यहाँ पर आपका जो winning ratio है उसे भी आप बहुत ज्यादा high amount में maintain नहीं कर पा सकते हैं तो यह कुछ disadvantage थी मुझे लगता है कि जूपी के अंदर है और कुछ advantages भी मैं आपको इस वीडियो में बता है वीडियो आपको अगर पसांद आया है तो वीडियो को share जरू करें अपने दोस्तों के साथ में जो जूपी से game खेलना पसंद करते हैं या खेलने के बारे में सोच रहे हैं हमारे चैनल पर इसी तरीका को content लगातार मिलता रहता है हमारे चैनल को subscribe कर पहुंच चुके हैं प्लीज हमें और support कीजिए चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को share कीजिए मेरे फेवरेट गेम आप्स के लिंक आपको description मिलेगा आप जाकरके उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं खेल सकते हैं अगर आप मेरी gaming activity के बारे में जानना चाहते हैं कि मैं कहां पर game खेल रहा हूं कि आतना पैसा जीत रहा हूं तो आप मेरे साथ परस्टाली चूट सकते हैं मेरे टेलग्राम चैनल पर जिसका लिंक भी आपको description में मिल जाएगा आज के वीडियो में तब तक कि लिए मुझे दीजिए जाजब जय हिंद जय भारत